365 सवाल जिनके जवाब आपको जगाएं सवाल असली सफलता पाकर जीवन में पूर्णता और संतुष्टी कैसे प्राप्त करें? सफलता पाने में कौन-कौन सी बाधाएं आती हैं? सफलता प्राप्ती का मंत्र क्या है? जाने तीन तरह की सफलता हैं प्राप्तीड सवाइं अचेविién सफलता हैं छोंतीम सैबल हाँ 10.6 सी भी सफलता लिस्चेविवकल्स क्याशल को फुछीशन 3. 10. 6.2 अचिवर निशां प्राप्तेशन 8. 2. 1. Gothic लोगों सवाल पुछागिया है जाने की इअ जानेविया टो ta stinkyamp iddo तो तीन तरह के जवाब आते हैं सफलता यानि क्या सफलता दूसरों के हिसाब से सफलता अपने हिसाब से और सफलता जो जीवन का लक्ष है जो हमारी दिव्य योजना है इश्वर कहे अल्ला कहे दिव्य योजना कहे सुष्ष साक्षी कहे जो भी शब्द दिया जाए तो हम सफलता चाहते है यानि पूर्णता चाहते है जो पूर्ण है वही सफल है तो किसके आधार पर दूसरों के आधार पर पूर्णता माने क्या दूसरों के आधार पर तुमारे पास इतना पैसा है, तुम्हारे पास ऐसा घर है, तुम्हारे पास ऐसी नोकरी है, तुम्हारे ऐसी शहुरत है, तुम्हारे पास ऐसी कुर्सी है, तुम्हारे पास ऐसी कला है, तो तुम सफल हो, तो तुम पूर्ण हो, तो जिनके पास ये सब चीजे हैं, उनसे पूछ लेना, तो ऐसा नहीं है मगर दूसरों के हिसाब से सफलता की परिभाशा यही है पूर्णता की परिभाशा यही है यह मिलेगा तो पूर्णता वरना नहीं फिर अपने हिसाब से जब आप पुछोगे सफलता किसमें जो काम आप डिसाइड करते हो निरणया लेते हो यह काम मैं शाम तक पूर किया सफल हो कार्पेंटर बनना डिसाइड किया निरने लिया और कार्पेंटर बन गए तो तुम सफल हो लोग नहीं कहेंगे कि तुम सफल हो वो कहेंगे कार्पेंटर बनना क्या बनना डॉक्टर बनते तो कुछ बनते तो सफलता है मगर तुमने डिसाइड किया जो बनना वो बनने तो तुम सफल, तो ये दूसरा, तीसरा पहलू, दिव्ययोजना के अनुसार, इश्वर के अनुसार तुम्हे जो बनना था, वो तुम बने, तो तुम सफल और इश्वर के अनुसार तुमें क्या बनना था जो तुम हो इश्वर के अनुसार हम कुछ अलग बनकर बैठ गये जिसकी वज़े से इश्वर ये इच्छा क्या है कि हम फिर से वह बन जाए जो हम है अपने आपको जो मानकर बैठे है वो मानकर नहीं उस मानिता से उपर उठो अब मानिता का डर न हो किस दिन काले कपड़े पहने तो कुछ गड़बड हो जाएगी इस तरह के रंग के कपड़े पहने तो आँख फड़क रही अभी क्या होगा अब डर होगे नहीं क्यूंकि दिव्य योजना के अनुसार हमें जो बनना है तो अपने आप से पूछना है तीनों में से किस तरह की सफलता चाहिए तीसरे में है सेल्फ रियलाइजेशन स्टैबिलाइजेशन पूर्णता हाट पर शिफ्ट होना हेड से हाट की तरफ हाट ओपनिंग वरना हाट बंद हो जाती है हाट फिसिकल नहीं कि फिसिकल हाट बंद होगी तो शरीर खत्म हो जाता हेड में ही अगर जीते रहे विचारों में ही खाली जीते रहे और विचारों भी कौन से कलाभासी वाले सारी दुनिया के लोग मर जाएंगे तो आखरी इंसान को शमशान को उन लेकर जाएगा ऐसे विचारों से कुछ होने वाला नहीं ये सब मानिताओं के विचार विवेक शक्ति के द्वारा जागरत किये गए विचार तो हेड से हमें शिफ्ट होना है हाट की तरफ और डिस्टन्स बहुत कम है हेड और हाट के बीच में मगर लोगों की पूरी जिंदगी खतम हो जाती है वहाँ पहुंचते पहुंचते और नहीं पहुंच पाते पूरी तरह से खिल नहीं पाते तो तीन परिवाशा हैं बताई आपको डिसाइड करना है आप किस तरीके से चाहते हो आगे बढ़ना लोग जो कहते वैसी सफलता चाहिए या जो आप डिसाइड कर रहे हो वो या जो इश्वर डिसाइड कर रहे हो साइड आप लेते हो कौन सी साइड आपको लेनी है सफलता पाने में कौन-कौन सी बाधाएं आती है सबसे बड़ी बाधा हमारे पैटन्स हमारे मनोशरीर यंत्र के पैटन पैटन यानि आदते कुछ लोगों में फाइर पैटन होता है फायर पढ़ने जानी कि उनको हर चोटी चोटी बात पर गुसा आता है। देन बार वो गुसा ही करते रहते हैं, वो पैठन ही हो गया। ऐसे लोग कभी कभार गुसा नहीं करते हैं। कुछ लोग होते हैं, कभी कभी गुसा करते हैं। और कोई लोग होते हैं कभी कभार गुसा नहीं करते। क्के गुसा चलती ही रहता है। तो कहा जाता फाएर पैटन ए सपरसंगा। दूसरे का का हायर, कायर जायर नी मुथ डराहुओ सी रहता है। हमेशा, सेहमास ही होता है। लोगों के बीचeki पिछे होता है ह। हमेशे पिछे हरता है कायर बेटन तिसरा लायर बेटन जूट ही बोलती रहता, इसको हैबित बढगि जरूरवत नहीं है तो भी जूट बोलती है कोई मिला तो अरे हमार कर नहीं आया बो तद आज में शाम को आ रहा हूँ इसको पता भी गता है मारा habit ही है, उसको habit ही बढ़ गई है, जूट बोलने की, किसी ने का चुटा चुटा नहीं है, वो ऐसा निकल जाता है, habit की वज़े से निकलता है, ऐसा बोल सकते हैं, चुटा है, मगर मुझे भी चाहिए, मैं नहीं दे सकता, बात ख़तम, मारा चुट के वो habit बढ़ गई है, यह लोग कुछ बोलते नहीं है, और एक दिन बड़ा विस्पोर्ट करते, दिन में छोटी-छोटी घटने आते, चुप रह जाते, चुप रह जाते, फिर अचाना एक दिन ब्लास्ट होते है, और उसमें बहुत कुछ कर डालते है, उसको बोलते ब्लास्टर बटन है, एक हो इसी पर इल्जाम लगाना है, blamer pattern बोलते हैं, क्यों मैं नहीं कर पाया, क्यों मैं खुल नहीं पाया जीवन में, क्यों नहीं खिल पाया, कोई और कारण है, और उनके पास कारण हमेशा होता है, कोई तो है जिसकी वजह से मैं अटका हुआ हूँ, उसको कहते blamer pattern, breaker pattern यानि जिस काम हमेशा अपूर्ण रहते हैं, काम शुरू करता है, फिर ब्रेक हो जाती है, काम शुरू होता है, ब्रेक हो जाती है, सभी काम आधियादे लटके रहते हैं, बीच में, तो उसको कहा जाता है, breaker pattern, एक होता है, miser pattern, कंजूस का pattern, ऐसा इंसान हमेशा कंजूसी से जीता है, त उसका असर सभी लेवल पर होता है, वो हसेगा भी तो भी पूरा नहीं हस पाएगा, उसमें भी कंजूसी करता है, वो भी इंस्टॉल्मेंट में हसता है, का भी हस ले थोड़ा भी गर जाके हसेंगे बाकी, ऐसे लगों की वज़े से तो फिर लाफिंग क्लेब्स होगर शु उसमें उनको भुलाता है, उसमें उनको भुलाता है, उनसे हस्वाता है, अब जाके वो थोड़ा खुल पाते है, तो माइजर पैटन होता है, कंजूस का पैटन होता है, एक और पैटन है, काउंटर पैटन, काउंटर यानि जो नेगेटिव है पहले उसको काउंट करते है, 31 दात है वो ध्यान में नहीं नहीं जाता है एक दात जो टूट गया है उस पर जुबान बार बार जाती है ये नहीं है बार बार दिखता है ये नहीं है मेरे जीवन में ये नहीं है ये नहीं है यानि वो बगीशी में जाएगा तो पहले काटे देखेगा फिर बाद में फूल देखेगा अगर पहले काटे देखोगे तो फूल फूल नहीं लगते और अगर कोई पहले फूल देखता है तो काटे ज़्यादा नहीं चुपते जब आप पहले पॉजिटिव साइड देखते हो किसी चीज की तो फिर नेगेटिव उतनी बुरी नहीं लगती और पहले ही नेगेटिव देखते हो तो पॉजिटिव पॉजिटिव लगती नहीं तो गॉंटर पैटर्न दिनका हो गया है, वो निगिटी काउंट करते हैं, अब हमेशा यह करना, जब भी काउंटिंग है, पहले पॉजिटिव क्या है, वो देखना, इस तरह की आदत डालना, अनन्द आये तो उस पर शक्कमत करना, दुख आये तो उस पर जरूर शक्करना, और अनन्द आये तो यह शाटेपरी रहगा, आनन्द पर तो हमेशा डवट आता है, और ठीक उटा है, आप खुद आनन्द हो, अगर अपने आपको जानने लग जाओगे, आपका होना अनन्द है, आनन्द परमनेंट है, अगर पक्का हो जाए, अगर उस दुष्टी जिस दुष्टी कॉंड से आपको देखने के लिए कहा जा रहा है, तो अनन्द पर डवट नी आएगा, अगर ठीक उटा होता है, कोई कहता है आप से के आपको पसंद करता है, प्रेम करता है, तो बार बार बुच्टे रोज पुच्टे कि तुम में प्रेम करते हो है, करते बार बार बुच्टे रहते है, बार बार बुच्टे रहते है, सामने आपको परेशान हो उसके उस पूछने के वज़ जासे परेशान हो जाता है, उसका प्रेम खतम हो जाता है, क्युको उस पर डाउट है, हमेशे डाउट है, कोई आके किसी की चुगली करता है, तो हमें नहीं आता है, हाँ वो बुराई ही रहेगा, कोई किसी अच्छा ही करता है तो हमें डाउट आता है, नहीं उतना अच्छा नहीं रहेगा, जितना बुल रहा है, तो यह मन की हैबिट पड़ गई है, यह सारे पैटन्स टूटे, यह सब पैटन्स बादा डालते है, आपको जब डर आए, अंदेरे में जाने का डर लग रहा है, कोई लोगों का डर लग रहा है, कहीं यह घटना न हो जाए, फ्यूचर का कोई डर लग रहा हो, मौत का डर लगते है, तो एक वाक्य बताया जाता है, एक मंत्र की तरह ही आप ले सकते है, मंत्र क्या है, जब भी डर आए, अंदेरे में जा रहे हो, कि नई जगे पर जा रहे हो, नए लोगों के बीच में जा रहे हो, तो मंत्र याद रखना, अपने अंदर यह पंग्ती दोहराना, और इस वाक्य की शक्ति देखना, वाक्या है, I am God's property, no evil can touch me, यानि मैं इश्वर की दौलत हूँ, कोई गलत शक्ति मुझे छू नहीं सकती, टच पर आप विशेष, टच करना, क्योंकि ये कहते ही, आपके चारो तरफ एक तरंग तयार होती, एक वाइब्रेशन तयार होती है, और वो किसी भी गलत चीज को आपकी तरफ आने नहीं देती, कि लोग डरे डरे से जीती, पता नहीं मेरे साथ क्या होगा, अटेक होगा, ऐसा होगा, वो डर डर करी जाते, उनकी बॉडी लेंग्वेज ही पताती है, यह डरे हुए लोग है, और जब आप यह पंक्ती दोहरा होगे, आपके अंदर एक नया विश्वास जागरत होगा, इंटर्वी के लिए जा रहे हो, कहीं जा रहे हो, जहां डर आया है, I am God's property, No evil can touch me, यह पंक्ती, एक मंत्र, एक वाक्य, वाक्य शक्ती देखना, दोहराने के साथ क्या होता है, सफलता प्राप्ती का मंत्र क्या है, जब असफलता का डर आये, तो दूसरी पंक्ती याद रखना, जिसमें पहला पार्ट सेम है, I am God's property, अगला पार्ट क्या है, My success is assured, I am God's property, My success is assured, यानि मेरी काम्याभी निश्चित है, मैं इश्वर की दौलत हूँ, मेरी काम्याभी निश्चित है, जब आप ये दोहरा होगे बार-बार, तो देखोगे वो उस शक्ती का संचार आपके अंदर होने वाला है, जब भी कहीं इंटर्व्यू जा रहे हो, किसी से मिलने जा रहे हो, काम नहोने का डर आ रहा हो, तो मेरी काम्याभी निश्चित है, जितना करके देखोगे, जितनी रिजल्ट्स आना शुरू हो जाएगी, उतना कॉन्विडंस बढ़ते जाएगा, क्यूंग हम डरे डरे से इंटर्व्यू देते तो फेली होते न, वो confident फेली नहीं करते, तो जल्द से जल्द हम इन डरों से बाहर आ जाएगे, वाक्षी शक्ति का इस्तिमाल करें, जो नेगेटिव बंगतिया दोहरा आ रहे, सुबह से लेके रात तक उनको positive करके देखें। आप इन पुस्तकों का भी लाभ ले सकते हैं। इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें। और साथ ही Happy Thoughts चैनल को सब्सक्राइब करें। इस संदेश के बारे में अपने विचार, अभिपराय जरूर शेयर करें। या आप हमें मेल भी कर सकते हैं। हमारा इमेल आईडी है mail-at-tgian.com कल अभिए ऑनन सुट रपकी प्टाम का आप हमें सुटू Cornच बालदू sanitation करें cultivutta